आपने डॉक्स को चूहे बिल्ली या अपने से छोटे जीवों पर हमला करते हुए तो देखा ही होगा, लेकिन घातक जानवरों पर हमला करते हुए आपने इनने शायद ही देखा हो, इसलिए आज हम आपके लिए ऐसी दमदार श्टोडी लेकर आये हैं, जहां आप डॉक्स क शेर या टाइगर जैसे खतनाग जानवरों पर अटैक करते हुए देखेंगे, डॉक्स वर्सिस मंकी, पेडों पर छलांग लगाने के मामले में बंदर काफी एक्सपर्ट होते हैं, इसलिए इन्हें पकड़ना कोई आसान काम नहीं है, लेकिन कहते हैं न कि जब किसमत खरा इसे नोच रहे हैं, वहीं पर अपने साथी के साथ हो रहे इस हमले को देखकर, बाकी बंदर काफी सहम से गए हैं, दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर देना, डॉक्स वर्सिस रकून, कुत्ते कुत्ते ही हुते हैं, लेकिन अगर वो एक बार किसी के पीछे पड़ जाय तो कभी भूरे रंग वाला कुत्ता उसे अपनी और खीचने के लिए जपटा मारता है, क्लिप में आप देख सकते हैं कि रकून अभी जिन्दा है, और वो अपनी जान बचाने के लिए काफी कोसिस कर रहा है, लेकिन आखिर में दोनों कुत्ते उसे गरदन और पीछे के हि लिजाड वर्सिस डॉग, लिजाड के भागने की कैफिसिटी काफी कमाल की हुती है, और ये जल्दी किसी के हाथ नहीं लगते, लेकिन इस वीडियो को देख कर आप हैरान हो जाएंगे, यहाँ पर एक लिजाड इस कुत्ते के जाल में फस जाता है, और कुत्ते को भगाने के लिए अपनी पूच से बार बार वार करता है, लेकिन कुत्ता भी कहा मानने वाला था, वो भी लिजाड पर बराबर ही नजर बनाये हुए था, और आखिर ये कुत्ता लिजाड पर आपना हमला करने में सफाल हो जाता है, दोस्तो प्लीज इस चैनल को सस्क्राइब करके अपना सपोर्ट जरूर दें, डैशन्ट्स किलिंग स्नेक, साप एक ऐसा जीव है, जिसे मारना हर किसी के बस की बात नहीं होती, लेकिन जब इन डैशन्स ने मिलकर साप की चटनी बनाई तो, शायद साप की प्रजाती भी सत्ते में आ गई होगी, वीडियो किलिप में आप को मारने के लिए, उसे अपने मुँ में किस तरीके से दबोच रखा है, कभी एक डैशन्स साप को अपने मुँ में दबा कर मारने की कूसिस कर रहा है, तो कभी दूसरा डैशन्स साप को मुँ से पकड़ कर मार रहा है, काफी देर बाद ये दोनों डैशन्स मिलकर साप के द दूस्मनों के संखिया जादा हो अच्छे से अच्छे पहलवानों के भी पसीने छूड़ जाते हैं और ऐसा ही कुछ इस टाइगर के साथ हुआ जब उसके पीछे कुटों का एक जुन्ड लग गया आप देख कर खुदी समझ सकते हैं कि इतने सारे कुटों के सामने ये बाग कितना बेवस नजर आ रहा है बाग को अकेला पाकर इन कुटों ने उस पर हमला बोल दिया देखिये इन कुटों ने इस चीते को कितनी बुरी तरीके से घेर लिया है सभी कुटे उसके आसपस घूम रहे हैं और मोका मिलते ही इस चीते के पिछले हिससे परवार करने पर कर डॉक्स काफी एक्टिव हो जाते हैं और उन पर अटैक करने की कोसिस करते हैं और ऐसा ही कुछ दिलजस्प नजारा आप यहाँ पर देख सकते हैं खतरनाक सा दिखने वाला यह लिजाड सैर करने के लिए निगला था और तभी उसका सामना एक डॉक से हो जाता है बस फि लिजार्ट भी अपने पूँच से उसके उपर तेजी से हमला करता है। काफी देर तक दोनों की बीश जवर्जस लड़ाय चलती है। फिर लाश्ट में मौका मिलते ही डॉग लिजार्ट को अपने पैने दान्थों की मदद से अपने कबजे में ले लेता है और लिजार्ट की आदी पूँच कट कर गिर जाती है। आप देख सकते हैं कि किस तरीकी से लिजार्ट की पूँच जमीर पर तरफ़ा रही है। डॉग्स वर्सिस शार्क शार्क जैसे विशाल का जीव को देखकर छोटे मोटे जीव उसके नजदीक जाने से भी कतराते हैं लेकिन जब समुद्र में शार्क पर अटैक करने का ये वीडियो वाइरल हुआ तो सभी ने दान्तों तले, उंगली दबा ली, दोस्तों ये क्ल और स्टेलिया के नजदीक एक आइलेंड के तट पर रिकॉर्ड की गई थी, जहां पर कुछ कुट्ते अपनी जान की परवा की बिना एक शार्क से पंगा लेने के लिए समुद्र में जाग उसे, डॉग वर्सिस लॉयन, पूरे जंगल में शेर एक मात्र ऐसा जानवर माना जाता है, जो किसी से भी नहीं डरता, और इसलिए उससे जंगल के राजा की उपादी दी जाती है, लेकिन आज सायद शेर की ये उपादी उससे छीनी जा सकती है, जी हां, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से एक डॉग बिना घबराए शेर से जा भिडा और शेर की हालत ख रहेगा, सेर पर अटैक करने के बाद डॉग उसे चकमत देख कर वहाँ से उरंचू हो जाता है, दोस्तों अगर आप यहां तक आये हैं तो एंड स्क्रीन की वीडियो जरूर देखना